दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं ankur warikoo सर को बहुत ही पहले से फॉलो करता हूं और रिसेंटली उन्होंने अपने चैनल पे एक बहुत ही बढ़िया 6 पार्ट सीरीज शेयर की थी जो कि cryptocurrency के ऊपर है। उन्होंने ये सीरीज wazirx के फाउंडर nischal shetty के साथ मिलकर बनाई है। हालांकि दोस्तों, वो सारी की सारी वीडियोस बहुत ही जरूरी है और बहुत ही वैल्यूएबल है, लेकिन मैंने नोटिस किया कि हर एक वीडियो में व्यूज थोड़ी थोड़ी कम रही है, लेकिन crypto मार्केट तो बहुत ज्यादा एक्सपांड हो रही है, तो हर किसी को crypto के बारे में जानना जरूरी है। तो मैंने सोचा क्यों ना उन सारे के सारे छह वीडियोस का निचोड़ मैं एक ही वीडियो में दे दूं ताकि आपको कम टाइम में और भी ज्यादा वैल्यू मिले। लेकिन अगर आपको इन डेप्थ और भी अच्छे से समझना है तो I recommend कि आप उन वीडियोस को जरूर देखें। So without any further ado let's get into the video. दोस्तों, तो सबसे पहले जानता है कि आखिर cryptocurrency की नीड क्या थी, what is the need for cryptocurrency. तो इसके लिए हमें टाइम में पहले जाना होगा। जब पैसे नहीं थे तब लोग आपस में एक्सचेंज करने के लिए बार्टर सिस्टम का इस्तेमाल करते थे। यानी कि अगर आपके पास दूध है और मेरे पास अंडे है और आपको अंडे चाहिए और मुझे दूध, तो हम दोनों आपस में ट्रेड कर लेंगे। और इसमें कई सारे लिमिटेशंस थी, जैसे कि स्टोरेज की लिमिटेशन, और इसमें कोई फिक्स्ड वैल्यू नहीं था, प्लस लैक ऑफ कोइंसिडेंस, यानी कि मेरे पास तो अंडे है और मुझे दूध चाहिए और आपके पास दूध है लेकिन आपको तो अंडे नहीं चाहिए, तो आप मेरे साथ ट्रेड क्यों करेंगे। तो ऐसे कई सारी प्रॉब्लम्स थी। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फिर कॉन्सेप्ट आया गोल्ड सिल्वर कॉइन्स का, क्योंकि गोल्ड सिल्वर ये सब मेलेबल है, यानी कि इन्हें छोटे छोटे हिस्सों में बांटा जा सकता है। तो धीरे धीरे इसका कॉन्सेप्ट अडॉप्ट हुआ, लेकिन इसमें भी कई सारे प्रॉब्लम्स थी। तो अब इसकी लिमिटेशंस को सॉल्व करने के लिए कॉन्सेप्ट आया करेंसी का, जिसमें एक सेंट्रल अथॉरिटी जैसे कि आरबीआई प्रॉमिस करती है कि इस नोट का वैल्यू एक्स अमाउंट है, जिसके बदले मेरे पास इतनी गोल्ड रखी हुई है। तो ऐसे ये बन गई हमारी नॉर्मल फिएट करेंसी की वैल्यू डिटरमाइन करने की एक स्टैंडर्ड। दोस्तों, अब इसमें भी कई सारे लिमिटेशंस थी, जैसे कि इसको एक सेंट्रल अथॉरिटी गवर्न करती है, तो वो जब भी चाहे इसकी वैल्यू डिटरमाइन कर सकती है। जैसे कि अगर आपके पास ये एक बुक है तो इसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली ज्यादा होगी, लेकिन एक सेंट्रल अथॉरिटी जिसके पास ये पावर है कि वो ऐसी और हंड्रेड बुक्स को प्रिंट कर दे, तो इसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। तो ऐसे ही जब गवर्नमेंट्स नए नए नोट प्रिंट करती है, जब इकोनॉमी में नए नोट सर्कुलेशन में आता है, तब आपके जेब में जो पैसे है उसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। तो इसी तरह एक सेंट्रल अथॉरिटी इसकी वैल्यू को डिटरमाइन कर सकता है या फिर इसको टोटली कैंसिल भी कर सकता है, जैसा कि डीमोनेटाइजेशन के वक्त हुआ था। वैसे दोस्तों, मैंने रिसेंटली एक वीडियो पब्लिश की थी जिसमें मैंने इस बुक से दस ऐसे वैल्यूएबल लेसन शेयर की थी जो कि आपको फाइनेंशियली फ्री होने में बहुत ही मदद करेंगे। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो को जरूर देखिए। तो अब इस लिमिटेशन को ओवरकम करने के लिए कॉन्सेप्ट आया डिसेंट्रलाइज्ड करेंसी का और ब्लॉकचेन का, जिसमें एक सेंट्रल अथॉरिटी इसको गवर्न नहीं करती, बल्कि ये एक डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क है जिसे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। और इसकी शुरुआत थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार आठ में हुई थी बिटकॉइन के साथ। और दोस्तों, cryptocurrency की पर्पस ये नहीं है कि वो फिएट करेंसी को टोटली खत्म करना चाहता है, बल्कि वो फिएट करेंसी के साथ यानी कि हमारी नॉर्मल करेंसी के साथ को एग्जिस्ट करना चाहता है, ताकि हमें और ज्यादा ऑप्शंस मिले, क्योंकि आपके पास जितने ज्यादा ऑप्शंस होंगे आपके पास उतनी ज्यादा फ्रीडम होगी। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से अब तक वैल्यू मिल रही है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब टू my channel. तो दोस्तों, अगर आप cryptocurrency के मार्केट में देखेंगे तो आपको कई सारे cryptocurrency दिख जाएंगे, जैसे कि bitcoin, Cardano, Ethereum, पॉलीगॉन मैटिक, ऐसे कई सारे cryptocurrencies आपको दिख जाएंगे। लेकिन इतनी सारी cryptocurrency की आखिर जरूरत क्या थी, ये सब क्यों एग्जिस्ट करता है? तो इसे समझने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। तो जैसा कि बहुत पहले सिर्फ ऐसी वेबसाइट्स थी जिसपे लोग जाते थे दूसरों की आर्टिकल्स पढ़ने के लिए, लेकिन फिर किसी और ने ऐसी वेबसाइट बनाई जिसपे लोग जाने लगे शॉपिंग करने के लिए, फिर किसी और ने एक और वेबसाइट बनाई जिसपे लोग जाने लगे किसी और के साथ जुड़ने के लिए, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम। तो ऐसे धीरे धीरे कई सारे वेबसाइट्स आने लगे, लेकिन सबका यूज केस, सारी की सारी वेबसाइट जो भी नीड फुलफिल कर रही थी वो सारी अलग अलग थी। तो इसी तरह cryptocurrency की मार्केट में भी हर cryptocurrency एक अलग अलग नीड को सेटिस्फाई कर रही है, यानी कि हर किसी की एक अलग अलग यूज केस है। और कोई भी cryptocurrency तभी सक्सेसफुल होता है जब उसकी यूज केस सच में अच्छी हो और इसकी इकोसिस्टम जिसके अराउंड वो cryptocurrency बिल्ड हुई है वो बहुत ही यूजफुल हो, और उस पर्टिकुलर cryptocurrency की नेटवर्क में भी दम होना चाहिए। एक नेटवर्क में अगर ज्यादा से ज्यादा लोग होंगे तो उस नेटवर्क की वैल्यू अपने आप ज्यादा हो जाएगी। दोस्तों अब जानते हैं कि माइनिंग क्या है, what is mining. तो जैसा कि आप जानते हैं कि cryptocurrency में कोई भी सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है, तो ऐसे में तो फ्रॉड होने के चांसेस काफी बढ़ जाता है। तो इसको रोकने के लिए एक कॉन्सेप्ट आया माइनिंग का, जिसमें कि एक नेटवर्क ऑफ कंप्यूटर्स जो कि मॉडरेटर्स की तरह काम करता है, यानी कि वो उस पर्टिकुलर cryptocurrency के नेटवर्क में जितने भी ट्रांजेक्शन हो रहे हैं उसको वैलिडेट करते हैं, जिसके बदले उनको रिवॉर्ड मिलता है, और इन लोगों को हम माइनर्स कहते हैं। दोस्तों और माइनिंग के दो तरीके हैं, पहला है प्रूफ ऑफ स्टेक और दूसरा है proof of work. Proof of work में बहुत सारे नेटवर्क ऑफ कंप्यूटर्स अपने कंप्यूटिंग पावर की मदद से एक कॉम्प्लेक्स इक्वेशन को सॉल्व करता है, जो कि उस पर्टिकुलर cryptocurrency के नेटवर्क में जितने भी ट्रांजेक्शन हो रहे हैं उन सबको वैलिडेट करता है, उन सबको चेक करता है, और जिस भी कंप्यूटर ने पहले उस इक्वेशन को सॉल्व कर दी उसको एज अ रिवॉर्ड वो नेटवर्क कुछ crypto करेंसीज देती है, क्योंकि उसने अपने कंप्यूटिंग पावर का इस्तेमाल किया। और दोस्तों प्रूफ ऑफ स्टेक में अगर आपके पास एक एक्स अमाउंट ऑफ टोकन्स है तो आप उन्हें स्टेक पे लगा सकते हो, जिसके बदले आपको एज अ रिवॉर्ड कुछ और टोकन्स मिल सकते हैं। दोस्तों अब जानते हैं how do exchanges work. जितने भी ये प्लेटफॉर्म्स है जैसे कि wazirx, Binance, coin switch, Kuber, ये सब अलग अलग प्लेटफॉर्म्स है, यानी कि सिर्फ एक जरिया है, इसके थ्रू आप cryptocurrency की बाइंग सेलिंग कर सकते हो। तो अब इसमें कॉन्सेप्ट आता है लोकल एक्सचेंजेस का। तो अगर आप इंडिया में कोई भी cryptocurrency बाइंग या सेलिंग करना चाहते हो तो आपको ऑब्वियसली ये रुपीज में करना पड़ेगा, और इसको करने के लिए आपको लोकल एक्सचेंजेस की, यानी कि ऐसे एक्सचेंजेस जो कि रुपीज को एक्सेप्ट करते हो, इस सब की जरूरत है, जैसे कि wazirx, कॉइन स्विच, कुबेर, ये सब रुपीज को एक्सेप्ट करते हैं, जिसमें आप अपने इंडियन रुपीज को इनमें डिपॉजिट करते हो और जिसकी मदद से आप बिटकॉइन या फिर कोई भी cryptocurrency को खरीद सकते हो या फिर बेच सकते हो। और दोस्तों किसी भी एक्सचेंज में सबसे जरूरी पॉइंट जो है वो है कि उसकी लिक्विडिटी कितनी है, यानी कि अगर उस एक्सचेंज में बहुत ज्यादा लोग होंगे, यानी कि उसकी लिक्विडिटी अगर बहुत ज्यादा होगी तो आप बहुत ही इजीली cryptocurrencies की बाइंग और सेलिंग कर सकते हो। और दूसरी पॉइंट कि वो आपकी cryptocurrencies को आखिर कैसे स्टोर करता है, उनकी सिक्योरिटी सिस्टम क्या है, और तीसरी कि आखिर वो कितने चार्जेस लेते हैं, क्या वो आपसे कोई हिडन चार्जेस लेते हैं या फिर कोई एक्स्ट्रा चार्जेस। तो आपको उनकी चार्जेस के बारे में भी बहुत अच्छे से मालूम होना चाहिए। दोस्तों अगर आपको cryptocurrency में इन्वेस्टिंग शुरू करनी है तो आपको ऑब्वियसली एक लोकल एक्सचेंज को डाउनलोड करने की जरूरत पड़ेगी। तो डिस्क्रिप्शन में आपको उन सबकी लिंक्स मिल जाएगी। दोस्तों अब जानते हैं कि आखिर ये पीयर टू पीयर यानी कि पी टू पी क्या है। सोचिए कि आपको अभी बिटकॉइन खरीदना है तो आपको सबसे पहले अपने आईएनआर को अपने एक्सचेंज के वॉलेट में डिपॉजिट करना होगा, जो कि उस एक्सचेंज के बैंक अकाउंट में जाएगा। फिर वो एक्सचेंज आपके वॉलेट में उसको क्रेडिट करेगा, जिसकी मदद से फिर आप बिटकॉइन खरीद सकते हो। लेकिन अगर आपको एक्सचेंज के अकाउंट में पैसा भेजना ही नहीं है तो आप डायरेक्टली किसी भी इंसान के साथ ट्रेड कर सकते हो, जिसे पी टू पी यानी पीयर टू पीयर ट्रेड कहा जाता है। इसके थ्रू आप कई सारे चार्जेस भी बचा सकते हो। दोस्तों, अगर आप चाहे तो आपके पास ये भी फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप एक cryptocurrency से दूसरी cryptocurrency को एक्सचेंज कर सकते हो। यानी कि अगर आपके पास बिटकॉइन है तो आप बिटकॉइन की मदद से पॉलीगॉन मैटिक को भी खरीद सकते हो। लेकिन दोस्तों, आपको एक चीज की बहुत ही अच्छे से ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि आपको पता है कि cryptocurrency की मार्केट एक डिसेंट्रलाइज मार्केट है, यानी कि यहाँ पे कोई भी सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है। तो आपको बहुत ही केयरफुल होना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने किसी भी गलत कॉइन में इन्वेस्ट कर दी और उसकी वैल्यू जीरो हो गई तो इसमें कोई भी आपकी मदद बिल्कुल नहीं कर सकता। इस वजह से इस मार्केट में इन्वेस्ट करने से पहले आपको उसके बारे में अच्छे से जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। दोस्तों, अब जानते हैं कि क्यों cryptocurrency की वैल्यू अलग अलग एक्सचेंजेस पे अलग अलग होती है। दोस्तों, ये जो cryptocurrency की प्राइस है ये लोकल एक्सचेंजेस में और ग्लोबल एक्सचेंजेस में इसलिए अलग होता है क्योंकि ज्योग्राफिकली हर जगह पे डिमांड और सप्लाई अलग अलग होती है। जैसे कि इंडिया में बिटकॉइन बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है तो इसके बायर्स भी ज्यादा है, लेकिन इसकी सप्लाई बहुत ही लिमिटेड है। दोस्तों, तो क्योंकि cryptocurrency की मार्केट अभी भी कंपेरेटिवली बहुत ही छोटी है तो इसमें ये कुछ इनएफिशिएंसीज है जो कि हमें दिख रही है क्योंकि हम अर्ली एडॉप्टर्स है, जो कि समय के साथ ठीक होती जाएगी। दोस्तों, लोकल एक्सचेंजेस पे प्राइस इसलिए डिफर करता है क्योंकि हर एक्सचेंज पे लिक्विडिटी डिफर करती है, जिसके साथ साथ प्राइस भी डिफर करता है। दोस्तों, तो अब जानते हैं कि how to invest in cryptocurrency. तो किसी भी कॉइन में इन्वेस्ट करने से पहले आपको उसकी यूज केस के बारे में जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि उसके फाउंडर्स कौन है, वो कितने समय से एग्जिस्ट करता है, उसकी इकोसिस्टम कैसी है। तो इन सब के बारे में जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और दोस्तों, हर cryptocurrency में इन्वेस्ट करने के लिए आपकी स्ट्रेटेजी अलग अलग होनी चाहिए। यानी कि अगर आप cryptocurrency और स्टॉक मार्केट दोनों जगह इन्वेस्ट करते हो तो आप अपने 80% वैल्यू स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो और बाकी 20% आप cryptocurrency मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो। और उसमें भी आप 80% स्टेबल कॉइन्स और टाइम टेस्टेड कॉइन्स जैसे कि बिटकॉइन, इथेरियम, इन सब में इन्वेस्ट कर सकते हो। और बाकी 10 से 15% आप ऐसे कॉइन्स में इन्वेस्ट कर सकते हो जो कि फ्यूचर में बहुत ही अच्छे ग्रोथ के चांसेस है, जिनकी यूज केस बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल है, उनके फाउंडर्स प्रॉमिसिंग है। तो आप ऐसे कॉइन्स जैसे कि कार्डानो, पॉलीगॉन मैटिक, इन सब में इन्वेस्ट कर सकते हो। और बाकी 5% से आप जुआ खेल सकते हो, यानी कि ऐसे कॉइन्स जो कि जीरो भी हो सकते हैं या फिर हंड्रेड एक्स भी हो सकते हैं, इनमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो। दोस्तों, अब आते हैं हम सिक्योरिटी ऑफ cryptocurrency पे। तो इसे स्टोर करने में जो सिक्योरिटी है ये भी बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपसे अपनी वॉलेट की एक्सेस खो गई तो आपके वो पैसे हमेशा के लिए खो गए, क्योंकि आपकी मदद अब कोई नहीं कर सकता। तो इस वजह से इसकी सिक्योरिटी बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों, दो तरह के स्टोरेज होते हैं, पहला है कस्टोडियन स्टोरेज और दूसरा है non custodian storage. Custodian storage में आप बेसिकली एक्सचेंजेस जैसे कि wazirx, वॉल्ट, इन सब पे डिपेंडेंट रहते हो कि वो आपकी cryptocurrencies को सिक्योरली स्टोर करे। और नॉन कस्टोडियन स्टोरेज में आप खुद अपने cryptocurrencies का चार्ज लेते हो, जिसमें आप वॉलेट जैसे ट्रस्ट वॉलेट को डाउनलोड करते हो, जिसपे आप अपने cryptocurrencies को ट्रांसफर करके उन्हें स्टोर करते हो। और इसमें एक और तरह की स्टोरेज होती है जो कि है कोल्ड स्टोरेज, जिसमें आपको एक पेन ड्राइव जैसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मिलती है जिसपे आप अपने सारे cryptocurrencies को ट्रांसफर कर सकते हो। और ये सबसे ज्यादा सिक्योर और सबसे ज्यादा टेक्निकल ऑप्शन है क्योंकि ये किसी भी नेटवर्क से कनेक्टेड नहीं है, लेकिन ज्यादातर लोगों के लिए ये वायबल नहीं है। लेकिन अगर आपकी cryptocurrencies के इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा है तो आपको डेफिनेटली इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना चाहिए। अब आता है फ्यूचर ऑफ cryptocurrencies पे। Cryptocurrency is an extension of the internet और इंडिया ने जैसे लास्ट फ्यू डेकेड्स में टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट किया है जिसकी वजह से इंडिया आज इतनी डेवलप हो चुकी है, तो ऐसे में ये सोचना बहुत ही मुश्किल है कि इंडिया cryptocurrency के साथ छोड़ेगी, क्योंकि ये एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिसको इंडिया ऑब्वियसली ग्रैब करना चाहेगी और ये मार्केट समय के साथ डेफिनेटली ग्रो करने वाली है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपके साथ एक जरूरी पॉइंट शेयर करना चाहता हूँ जो कि है पहले हमेशा इनोवेशन आता है, उसके बाद रेगुलेशन, और धीरे धीरे cryptocurrency की मार्केट बन रही है और ये सही समय है कि हम cryptocurrency की मार्केट में एंट्री। दोस्तों अब आते हैं टैक्सेशन ऑन cryptocurrencies पे। यहाँ पे nischal shetty सर ने कहा है कि अगर आप crypto ट्रेडिंग करते हो और आप उस पर प्रॉफिट कमाते हो तो आपको अपने हाईएस्ट टैक्स ब्रैकेट पे टैक्स भरना चाहिए ताकि आप सेफ रहो, क्योंकि अब तक cryptocurrencies के लिए कोई भी फिक्स रेगुलेशंस नहीं आई है। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब टू माय चैनल. इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक कुछ नया सीखते रहे और आगे बढ़ते रहे।